अब एक पैसेंजर का PNR ओपन करेंगे बेटा अभी हम, ठीक है।
Yes sir.
कमांड है R T slash Lowry L O W R Y. जैसा PNR ओपन करा उसने बोला कितने पैसेंजर्स है बेटा इसमें, इस PNR में?
सर वन ही है सर।
वन, एक पैसेंजर है। तो हम करेंगे इसको एफ एक्स एक्स, ठीक है, प्राइसिंग करने के लिए।
Yes. Yes.
अब देखो ये इसका आइटनरी पैसेंजर है लॉरी पॉल मिस्टर, एक पैसेंजर है।
Yes. Yes sir.
पैसेंजर जा रहा है ब्रिटिश एयरवेज में 293 फ्लाइट में एस क्लास में थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को फ्राइडे के दिन L H R London Heathrow से मियामी, और इसका टिकट कंफर्म्ड है।
Sir
ट्वेल्व थर्टी आवर्स डिपार्चर है, सिक्सटीन फिफ्टी फाइव आवर्स अराइवल है।
confirm.
वन ए का मतलब है Amadeus है, स्लैश ई का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक टिकट है, परफेक्टली बताया आप।
Yes. Electronic. Elect. Yes.
इसके बाद line number three British Airways 292 S class eighth of November
Yes.
on Saturday, Miami to London Heathrow, holding confirmed one seat, 1920 is the departure, 0900 hours is the arrival on the next day.
Yes.
Next day मतलब नवंबर को स्टार्ट कर रहा है तो नाइन्थ नवंबर को पहुंचेगा।
Day. Yes. Nine. Yes sir.
हमें कैसे पता है नाइन्थ नवंबर को, नवंबर को पहुंच, प्लस वन है।
Plus one है सर।
वन ए का मतलब है Amadeus है, ई का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक टिकट है।
Yes. इलेक्ट्रॉनिक.
आपको पता है लाइन नंबर फोर और लाइन नंबर फाइव ये कॉन्टैक्ट नंबर के लिए बात कर रहा है, ये पूरा कॉन्टैक्ट नंबर है।
Yes sir.
और line number six is for the ticket, time limit, कब टिकट परचेस करना है, ठीक है।
Limit. Time limit है।
अब हम करेंगे F X X.
Yes.
F X X मतलब F X X is pricing command. इससे टी एस टी बन जाता है बेटा?
Yes. Sir no.
नहीं बनता है। प्राइसिंग तो हो जाता है, मतलब कितना चार्जेस कितने हैं वो तो दिख जाता है।
Yes. Yes.
So let me enter this command.
Yes sir.
देखो तो यहाँ से आपको ये समझ आएगा, जैसा मैंने एफ एक्स एक्स कर दिया तो आपके पास एक पर्टिकुलर प्राइसिंग वाला डिस्प्ले आ गया, मतलब कितना किराया वो अमाउंट आ गया, ठीक है।
Yes sir.
तो पहले हम ये डिस्कस करेंगे बेटा।
Yes sir.
सो इसमें एक ही पैसेंजर है,
Yes sir.
वन आ गया, ये पैसेंजर का नाम आ गया,
Yes sir. Yes.
ठीक है। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, तो इसको भी काउंट करना है।
Yes. Eight nine ten.
मैक्सिमम ट्वेल्व अल्फाबेट शो करेंगे, ट्वेल्व से ज्यादा जो भी होगा उसके बाद स्टार आएगा, इसका मतलब और भी नाम है,
Yes sir.
ठीक है,
यस सर। सर इसमें जैसे एक minute sir, twelve zero one को भी काउंट करना है सर ना?
इसके बाद नहीं, जीरो वन को नहीं करना बेटा, ओनली नेम को काउंट करो।
तो वन
देखो वन हो गया, two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, इसके बाद स्टार आएगा।
ओके, तो ये यस यस five. अच्छा ठीक है। Yes yes sir.
नेक्स्ट है हमारा ए एल का मतलब है airline, F L G T का मतलब है फ्लाइट, उसका नंबर लिखा होगा।
L okay
बी के मतलब है बुकिंग क्लास, बुकिंग किस क्लास में है।
okay
डेट मतलब किस टाइम का डिपार्चर डेट है, टाइम क्या है डिपार्चर का।
yes sir.
फेयर बेसिस, हर एक फेयर का एक नाम होता है ना, मैंने बताया ना आपको, फेयर बेसिस क्या है।
Yes sir. Yes sir.
एन वी बी, अगर अब हम एन वी बी के बारे में बात करेंगे, एन वी बी का मतलब है नॉट वैलिड बिफोर। क्या है बेटा ये?
Yes sir.
नॉट वैलिड बिफोर, ठीक है।
एक मिनट सर, ये
इसी तरीके से एन वी ए का मतलब है नॉट वैलिड आफ्टर। एक होता है नॉट वैलिड बिफोर, एक होता है not valid after. Not valid before का मतलब ये होता है, अगर मान लो आपने एक मूवी का टिकट लिया, आपने लेट सपोज पाँच तारीख के लिए आपने मूवी टिकट खरीद लिया, ठीक है,
यस
दस बजे का शो के लिए मूवी टिकट आपने खरीद लिया।
यस सर ठीक है।
आपने पाँच तारीख को दस बजे के लिए आपने टिकट बुकिंग बनाया मूवी देखने के लिए,
Yes sir.
ठीक है।
Yes.
अगर आप चार तारीख को जाओगे, वो मूवी हॉल वाला अलाउ करेंगे आपको?
No sir.
वो बोलेंगे सर आपका टिकट तो पाँच तारीख का है।
Yes sir.
अगर आप पाँच तारीख को ही जा रहे हो, बट आप आठ बजे का शो के लिए जा रहे हो, आपका बुक हुआ था दस बजे का शो के लिए,
Yes sir.
अलाउ करेंगे तब?
No sir.
सो इसका मतलब है नॉट वैलिड बिफोर का मतलब है आप thirty first of October twelve thirty को जो फ्लाइट है, जो British Airways two nine three flight है, आपका टिकट उसी के लिए बना हुआ है। उससे पहले वाला फ्लाइट में नहीं जा सकते, इसके बाद वाला फ्लाइट में नहीं जा सकते। इसी का मतलब होता है नॉट वैलिड बिफोर। एक और होता है नॉट वैलिड आफ्टर, मतलब ट्वेल्व थर्टी जो फ्लाइट है थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को टू नाइन थ्री ब्रिटिश एयरवेज से, इसके बाद वाला फ्लाइट में जाना चाहते हो तो आप नहीं जा सकते हो क्योंकि आपका टिकट इसी फ्लाइट के लिए बुक हुआ है।
Okay.
तो एक होता है नॉट वैलिड बिफोर और एक होता है नॉट वैलिड आफ्टर।
Okay. After.
समझ आ गया बेटा इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है?
Yes sir.
और कोई दिक्कत तो नहीं है?
Yes. No sir.
परफेक्ट।
नेक्स्ट है एल एच आर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा?
Yes.
L H R.
L H R.
हाँ, ये कहाँ से क्या है? एल एच आर से मियामी जा रहा है
M M में यस।
और मियामी से L H R जा रहा है।
L H R.
तो इसका मतलब है ये जर्नी डिटेल से एल एच आर से मियामी जा रहा है
मियानी से एल एल एच आर आ रहा है।
और मियामी से एल एच आर जा रहा है। एल एच आर से मियामी कौन सा फ्लाइट में जा रहा है? अब देखो ये पूरा एक फ्लाइट का डिटेल्स है,
ओके यस।
ठीक है, और ये भी एक फ्लाइट डिटेल्स है, यहाँ तक मान लो,
Yes. Yes.
ठीक है बेटा।
Yes.
सो आपको ये समझ आना चाहिए, ये London to Miami on British Airways 293 flight number on S class thirty first of October 12:30 departure, S two fare basis and the baggage. BG का मतलब है क्या है? बी बीजी का मतलब क्या है बेटा?
Baggage. Baggage.
बीजी का मतलब है बैगेज,
Yes.
ठीक है, इसका मतलब है बैगेज हो गया ये।
Baggage.
Okay, baggage one Piece, कितने पीसेस लेके जा सकता है वो?
Yes. One.
वन पीस लेके जा सकते हैं,
Yes.
ठीक है, एक एक बैगेज लेके जा सकते हैं। अब यहाँ पर मेजर पॉइंट में आएँगे, उसका किराया कितना है, जो एयरलाइन का चार्जेस है 1024 जीबीपी, करेंसी कोड यहाँ लिखा हुआ है देखो जीबी।
Okay. Four. Yes sir.
इसके बाद टैक्सेस है, क्योंकि कोई भी अगर आप आइस, आजकल के टाइम में आइसक्रीम भी खरीदोगे उसमें उसके ऊपर टैक्सेस होता है। तो अब टैक्सेस की बात करोगे तो twenty point nine one US Tax का कोड क्या है?
Yes sir. US. Yes.
यूएस है, जीबीपी है उसका अमाउंट है।
US.
इसके बाद एक टैक्स है ट्वेंटी जीबीपी का है, एक टैक्स है फिफ्टीन जीबीपी का है, ठीक है। जब भी आपको टैक्स में एक्स टी दिखता है, जब भी आपको एक्स टी दिखता है, इसका मतलब है
Yes sir. Yes.
X T means it is included of many other taxes.
Okay.
अभी इसमें एक्सी में बहुत सारे टैक्सेस हैं, वो क्या-क्या है वो हम देखेंगे। अब वो टैक्सेस क्या-क्या है, यहाँ एक्स टी लिखा हुआ है बेटा,
Yes sir.
हम्म, इसका मतलब यही एक्स टी है। वो ये बता रहा है एक एक्स टी के अंदर कितना अमाउंट लिखा हुआ है, फिफ्टीन लिखा हुआ है ना।
Fifteen. Yes.
इसका मतलब ये है एक टैक्स है four point
Seven Five
Four point seven five X Y है।
X Y. Yes.
और एक टैक्स का नाम है थ्री पॉइंट थ्री नाइन, ये वाई सी है। एक और टैक्स है थ्री पॉइंट जीरो फाइव, ये एक्स एफ है।
Yes. Yes. एक और है।
एक और है two point one zero
One X A.
X A. एक और है one point seven zero
Seven zero A Y.
A Y. ये तो ज़रूरत नहीं है हमें, ठीक है। अभी इसका टोटल करोगे, कितना आ रहा है टोटल?
Okay
ये हो गया नाइनटीन,
nineteen.
ठीक है, ये भी नाइनटीन,
ये भी nineteen.
ठीक है। इसी को हम फिफ्टीन में यहाँ हो गया,
Yes yes.
समझ आ रहा है बेटा?
Yes sir.
अब देखो इस तरीके से यहाँ लिखा और लास्ट में यहाँ पर टोटल वन जीरो टू फोर और ये सारे टैक्सेस ऐड करोगे तो आपका टोटल जो कस्टमर को पेमेंट करना होगा इतना अमाउंट उसको पे करना होगा, one zero one nine point nine one,
Seven nine point nineteen one.
ठीक है।
Yes sir.
सो ये है एक्चुअली फेयर्स का मतलब, समझ आ रहा है? कोई दिक्कत तो नहीं है आपको समझने में ये टी एस से ये फेयर डिस्प्ले?
Yes. No sir. No no sir.
ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है।
Sir ये लिख लूँ मैं जरा, ये एक्स टी का मतलब।
हाँ।